So hello everyone, welcome back to this channel Agri Examer, myself Abhishek Dubey and today we will discuss Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana. तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये हमारे स्कीम्स वाली वीडियो की सीरीज का पहला वीडियो है। इसके अगले वाले वीडियो में हम परंपरागत कृषि विकास योजना, soil health card scheme, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, इन सब स्कीम्स के बारे में हम पढ़ेंगे। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि Pradhan Mantri Fasal Bima Yojna को लाने की ज़रूरत क्या पड़ी। क्या इसके पहले हमारे पास कोई फसल बीमा योजना की scheme नहीं थी? हमारे पास पहले भी scheme थी, दो या तीन थी, मॉडिफाइड फॉर्म भी था उनका, लेकिन लैक ऑफ इनोवेशन या लैक ऑफ टेक्नोलॉजी या लैक ऑफ एक्सटेंशन की वजह से वो फार्मर्स को बेनिफिट नहीं दे पा रही थी, जिसकी वजह से एनडीए गवर्नमेंट ने 13 जनवरी 2016 को Pradhan Mantri Fasal Bima Yojna को लॉन्च किया। तो इसके कार्य क्या हैं, ये कितना इसका प्रीमियम रेट होता है और क्रॉप के साथ कैसे वेरी करता है, ये हम आगे देखेंगे। इसका वर्क है कि जो हमारे फार्मर्स होते हैं उनको एक फाइनेंशियल सपोर्ट करता है। अगर मान लीजिए कोई नेचुरल डिजास्टर आ जाता है जिसकी वजह से जैसे बाढ़ हो गया, सूखा हो गया या ज़्यादा बारिश हो गई, ओला पड़ गया, इसकी वजह से अगर किसी प्रकार की फसल को उनके बर्बाद होता है तो ये एक तरीके से इंश्योरेंस प्रोवाइड करता है और जिसकी वजह से फार्मर्स जो है अपनी स्टेबलाइज, अपने जो वर्क हैं उनको जारी रखते हैं और नए नए इनोवेशन और नए नए वो मतलब समझ लीजिए कि नए नए तरीके ढूंढते हैं कल्टीवेशन के, और उनको डर नहीं रहता है कि उनका अगर क्रॉप ख़राब हुआ तो उनको बेनिफिट होगा कि नहीं होगा। इसका जो प्रीमियम रेट होता है, जो फार्मर्स हमारे पेड करते हैं, मतलब जो फार्मर के द्वारा प्रीमियम रेट पेड किया जाता है, गवर्नमेंट लेती है, वो डिफ़र करता है, मतलब सीजन वाइज डिफ़र करता है। जैसे खरीफ क्रॉप हो गया टू परसेंट हो गया, रबी क्रॉप हो गया वन पॉइंट फाइव परसेंट हो गया, कमर्शियल एंड हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स का ये सबसे ज़्यादा ज़्यादा हाई होता है, पाँच परसेंट हो गया। ये ए एफ ओ में भी पूछा गया था ये क्वेश्चन प्रीमियम रेट, रेट को लेके। फिर इसके ऑब्जेक्टिव क्या है, आप इस पर थोड़ा नज़र डालते हैं हम। स्टेबलाइज द इनकम, मतलब जो इनकम है फार्मर्स का उसको स्टेबलाइज करता है, मतलब स्थिर रखे कि फार्मर्स की जो इनकम है वो अगर रिस्क उठा रहा है तो उसके नुकसान ना हो, उसका जो इनकम है वो बनी रहे और साथ में वो नए नए कल्टीवेशन के प्रैक्टिसेस करने के लिए मतलब उत्सुक रहे, उसको प्रोत्साहित करते हैं। Encourage farmers to adopt new innovation and modern agri practices, जैसे कि नए एग्री प्रैक्टिसेस हैं, फिर उसको प्रोत्साहित करेंगे तो नए इनोवेटिव मॉडर्न तरीके अपनाएगा। ये एक तरीके से Pradhan Mantri Fasal Bima Yojna का ही ऑब्जेक्टिव है। फिर जब Pradhan Mantri Fasal Bima Yojna आया तो इसने किस किस को रिप्लेस किया, तो न्यास हो गया, नेशनल एग्रीकल्चर इंश्योरेंस scheme, फिर इसी का मॉडिफाइड फॉर्म हो गया मॉडिफाइड नेशनल एग्रीकल्चर scheme, इन दोनों को इसने जो है रिप्लेस कर दिया।
फिर आगे हम देखेंगे कि पिछले साल का प्रीमियम रेट क्रॉप के साथ कैसे वेरी किया था। जैसे कि कॉटन है, कॉटन में आप देखेंगे sixty two rupees पर एकड़ प्रीमियम रेट हमें पेड करना पड़ा था। फिर पैडी में पाँच सौ पाँच पर एकड़, पाँच सौ पाँच रुपये पर एकड़ पेड, पेड करना पड़ा था। फिर मेज में दो सौ दो रुपये पर एकड़ पेड करना पड़ा था। ऐसे ही बाजरा हो गया, और मतलब क्रॉप वाइज ये वेरी करता है और सीजन वाइज ये वेरी करता है प्रीमियम रेट के लिए। अब मैं आपको कुछ सिंपल चीज़ बता दे, देना चाहता हूँ कि कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म। जैसे आपने सोविंग की, सोविंग के टेन डेज़ में आपको ये फॉर्म अप्लाई करना पड़ता है और आपका एड्रेस प्रूफ होना चाहिए, आइडेंटिटी कार्ड होना चाहिए और आपका सबसे मेन खाता नंबर होना चाहिए खेत का, जिसे हम खसरा बोल सकते हैं। अगर कोई मान लीजिए मज़दूर है, अगर मज़दूर है, अगर वो किसी और के ज़मीन पे खेती कर रहा है तो उसको भी उसका नंबर दिखाना पड़ता है कि हाँ, उससे साइन करवाना पड़ता है कि हाँ मैं इसके अंडर में काम करता हूँ या मैं यहाँ पे काम करता हूँ। तो इस तरीके से Pradhan Mantri Fasal Bima Yojna पे ये topick इतना ही है। आप डिटेल में हम लोग पढ़े हैं तो इससे ज़्यादा तो नहीं आता है और ना इससे ज़्यादा कभी पूछा जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। कमेंट करके बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thank you for watching.